कौन सा आफ्टर शेव बेस्ट है, कौन सा लेना चाहिए, क्यों लेना चाहिए, कितने दिन चलेगा, क्या रेट है, क्या क्वांटिटी है और आफ्टर शेव लोशन लगाने से वाकई कुछ फ़ायदे भी होते हैं या नहीं, ये सभी चीज़ों के डाउट आज इस वीडियो में कवर होने वाले हैं। तो बने रहिए चैनल के साथ। अभी अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं। हो सकता है आपने आफ्टर शेव को चूज़ करने से पहले बहुत सारी जानकारियां बटोरने की कोशिश की होगी। फॉर एग्जाम्पल, आफ्टर शेव का चुनाव कैसे करना है, सेंसिटिव स्किन के लिए कौन सा आफ्टर शेव है, स्किन के हिसाब से आफ्टर शेव कैसे चूज़ करें, आफ्टर शेव के बेस्ट ब्रांड्स कौन से हैं, आफ्टर शेव लगाने के क्या फ़ायदे होंगे, आपको इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं। मेरा मानना है कि आफ्टर शेव का चुनाव करने में कुछ ज़रूरी बातों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको इन दोनों का रिव्यू दूं, ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आफ्टर शेव लोशन लगाने के वाकई कुछ फ़ायदे भी होते हैं या सिर्फ दुनिया लगाती है इसलिए लगाना चाहिए। आफ्टर शेव को ज़्यादातर मेल्स दाढ़ी के बाद रगड़ या जलन को शांत करने का एक साधन मानते हैं। उनके हिसाब से इसको लगाने के बाद शेविंग से होने वाली जलन कम हो जाती है और आप रिलैक्स महसूस करते हैं। लेकिन ये पूरी बात सच नहीं है। आप ज़रा गौर करना, जिसकी ग्रूमिंग किट में आफ्टर शेव शामिल नहीं होता उसकी दाढ़ी के नीचे वाली स्किन काली पड़ने लगती है। आफ्टर शेव स्किन के कॉम्प्लेक्शन को भी ठीक करता है। दरअसल शेविंग के समय रेजर स्किन के रंग पर भी असर डालता है। जितनी बार रेजर चलता है उतनी बार स्किन का रंग गिरता है और काला पड़ने लगता है। ऐसे में ये बहुत ज़रूरी है कि आफ्टर शेव लगाया जाए ताकि स्किन पर कोई भी बुरा असर ना हो सके। शेविंग के बाद स्किन को फाइनल टचअप देने का काम अच्छे आफ्टर शेव के बिना करना बहुत मुश्किल है। ये फाइनल टच स्किन के लिए किसी असरदार दवा से कम नहीं है दोस्तों। आफ्टर शेव सिर्फ एक्ने और पिंपल्स को रिमूव करने का काम नहीं करता, बल्कि इनग्रो हेयर्स और डिफरेंट स्किन टोन में भी राहत देता है। अक्सर मेल्स में आफ्टर शेव से बचने की आदत होती है, जबकि ये शेविंग की पूरी प्रक्रिया का सबसे अहम हिस्सा है। तो दोस्तों, ये था आफ्टर शेव लोशन के बारे में कि हमें क्यों आफ्टर शेव लोशन लगाना चाहिए। अब हम इन दोनों प्रोडक्ट्स का रिव्यू करने वाले हैं। पहले नंबर पर है निविया का sensitive skin after shave lotion और दूसरे नंबर पर है ओल्ड स्पाइसेस का ओरिजिनल आफ्टर शेव लोशन। तो दोस्तों इन दोनों का हम रिव्यू करने वाले हैं अभी। अगर हम बात करें इस आफ्टर शेव की, निविया वाले की, तो निविया वाला कोई भी जलन पैदा नहीं करता है किसी भी तरीके से। अगर आपको बड़ा भी कट लग जाता है, छोटा कट लगता है, बड़ा कट लगता है, चलेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता और इसको लगाने से कोई भी जलन महसूस नहीं होती है। दूसरी तरफ अगर आप ओल्ड स्पाइसेस का आफ्टर शेव लगाते हैं कहीं पर भी, अगर आप बिल्कुल हल्का सा नॉर्मल कट भी लग जाता है तो भी ये बहुत जलन पैदा करता है, बहुत आग लगती है, बहुत ज़्यादा फेस में इरिटेशन भी बहुत ज़्यादा होती है। तो आप चूज़ कर सकते हैं अपनी स्किन के हिसाब से। दूसरी तरफ अगर इस आफ्टर शेव की बात करें निविया वाले की, तो निविया वाला लगाने के बाद बहुत ही ठंडा ठंडा सा फील होता है। ऐसा फील होता है जैसे कि किसी ने बर्फ़ रगड़ दी हो मुंह पे। बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपका बड़ा सा भी कट लग जाता है तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। दूसरी तरफ इसका मैं आपको बता ही चुका हूँ, अगर बड़ा कट लग गया है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि ये आप ना लगाएं, पहले कुछ और उसका उपाय करें। फॉर एग्जांपल सेवलॉन या फिर डेटोल वगैरह का यूज़ करें, ये डायरेक्ट स्किन पर ना लगाएं। तो दोस्तों तीसरा फ़र्क ये है कि इसमें इंस्टेंट रिलीफ आपको मिलता है। अगर आपका कट लगता है स्किन पर तो इंस्टेंटली आपको रिलीफ मिलता है और दूसरी तरफ ओल्ड स्पाइसेस में ये खूबी नहीं है। मैं ओल्ड स्पाइसेस के बारे में इसलिए बता रहा हूँ ये सब बातें क्योंकि ये मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ और ओल्ड स्पाइसेस को यूज़ करते हुए मुझे कम से कम भी नहीं तो 8 से 10 महीने हो चुके हैं। 8 से 10 महीने तक मेरी ये एक बॉटल चली है। हालांकि मैं ऑल्टरनेट डेज़ पर ही शेविंग करता हूँ, बट 8 से 10 महीने मेरे को जहाँ तक याद है अच्छे से 10 महीने हो चुके हैं। दोस्तों चौथा फ़र्क है इन दोनों की रेट और क्वांटिटी में। निविया का ये प्रोडक्ट थोड़ा सा महंगा पड़ता है और दूसरी तरफ ओल्ड स्पाइसेस का ये प्रोडक्ट थोड़ा सस्ता पड़ता है निविया के मुकाबले। तो दोस्तों अगर आपकी जेब इतनी ज़्यादा डीप नहीं है तो आप जा सकते हैं ओल्ड स्पाइसेस के लिए, और अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं निविया का ये प्रोडक्ट तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा निविया के इस प्रोडक्ट को, क्योंकि ये हर एक स्किन टाइप को सूट करता है।
हर तरह की स्किन इरिटेशन को दूर करता है और स्किन को मॉइस्चराइज़र भी अच्छे से कराता है। तो दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा निविया का आफ्टर शेव लोशन। ओवरऑल मैं ये कहना चाहता हूँ कि ओल्ड स्पाइसेस अगर आप यूज़ करते हैं तो हालांकि ये जलन करता है, बट स्किन को काफ़ी अच्छे से ये नरिश भी करता है, स्किन पर एक अलग ही तरह का ग्लो आता है। दूसरी तरफ निविया में भी इससे ज़्यादा ग्लो आता है और इससे ज़्यादा निविया का ये प्रोडक्ट काम करता है। दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ओल्ड स्पाइसेस को यूज़ ना करें अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो, और अगर आपकी नॉर्मल स्किन है, आपको कोई इरिटेशन नहीं होती है, और अगर आप इरिटेशन से बचना चाहते हैं तो आप निविया के इस प्रोडक्ट के लिए जा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching FitTube only on YouTube.